हेलो गाईस आपका स्वागत है आपके अपने चैनल टॉप सेयर टूडे में आज हम डिसकस करने वाले साउथ इंडियान बैंक लिम्टेड इस स्टॉक में देखें तो आज के दिन 15 पैसे की देजी देखने को मिले हैं और ये स्टॉक एक परसेंट की करीब की रिकवरी दिखाता हुआ नजर आ रहा है हम इस वीडियो में ये डिसकस करेंगे कि इस स्टॉक में फ्यूचर में क्या टार्गिट बनत हुए नजर आ रहे है और हमें इस स्टॉक लोग सकापे ट्रेड करके चलना चाहिए सबसे पहला गरम टेकनिकल्स पर चलें तो इस स्टॉक में कुछ इस परकार का देखने को मिलेगा जहां पर पीछे के एक सब्ता में इस स्टॉक में दो परसेंट के करीब की तेजी देखने को मिले हैं एक मैने में इस स्टॉक में साड़े छे परसेंट के करीबन गिरावट देखने को मिल रही हैं तीन मैने में साड़े दस परसेंट के करीब की गिरावट देखने को मिले हैं परन्तु छे मैने में देखें तो इस स्टॉक में 19 परसेंट से भी उपर की रिकवरी देखने को मि तो लॉंग टम में देखें तो इस स्टॉक में एक कोजिटिव ट्रेंड आएगा पर सॉट्टम में इस स्टॉक में एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहाएगा जहां पर पीछे के तीन माहिने से स्टॉक में 11% के करीब की गिरावट दिखा चुका है जैसा कि अगर आप इस स्टॉक का चार्ट पैटर्न देखें तो लॉंग टम में इस स्टॉक में एक कोजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहाएगा जहां पर इस स्टॉक में लगातार एक तेची देखने को मिल रही है पर इस स्टॉक में डबल टॉप बनता हुआ नज़रा ह आप इस स्टॉक का नीचे की स्टॉंग सपोर्ट लेवल बनता हुआ नजर आए एरॉंड 40 रूपीज 14 पैसे 14 रूपीज 40 पैसे की स्टॉक में नीचे की स्टॉंग सपोर्ट लेवल है जहां से स्टॉक में एक रिवर्ट सर पैटन देखने को मिलाएगा तो अगर आप इस स्टॉक में लॉंग टम के लिए पोजीशन बनाना चाते हैं 40 रूपीज 40 पैसे की स्टॉक लोज के साथ उपर के स्टॉक टार्गेट 90 रूपीज तक के लिए आप इस स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हैं इस स्टॉक में उपरी लेबल पर एक सैलिंग फ्रेसर देखने को मिल सकता हैगा इसलिए एक स्टॉक लोज के साथ पोजीशन बनाएग वहाँ पर एक अच्छा रिटन देखने को मिलेगा ये वीडियो अच्छा लगए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपको ध्यल्य बात है